प्राइक पार्टी के राष्टी एदर्श खिलेग शादो जी मेरे साथ मौजूद आए उनसे बात कर लेते हैं सर ठीक एक हफ्ते पहले जो रजल्ट आया था आपने उत्तर परदेश में नया इतिहास लिखा नया पन्ना इतिहास में आपने जोड़ दिया कैसे इतिहास बनाना संभव हो पाया सर देखे चुनाओ जनता ने रड़ा और जनता ने ये महसूस किया कि उसका समिधान उसके हक अधिकार खत्रे में हैं और मुझे खुशी है इस बात की कि जनता ने पीडिये पर और इंडिया गडवंदन पर भरोसा किया और उसका परणाम ये हुआ कि जो लोग कहते थे कि डबल इंजिन की सरकार है जमीन पर जो चीज़ें नहीं दिखाए दी उसकी नाराज़गी देखने को चुनाओं में मिली उनके किलाब और उसी का परणाम ये है कि भाते जिनता पार्टी बहुत बुरी तरहा रही है जहां हम लोग खड़े हैं फरका बात बगल की कोंस्टेंसी है पर सासन ने और खास करके वहां के जिल cradleकारी ने जिलाय दिकारी पर क्या दबाब रहा होगा? जिला अधिकारी ने क्या समझा होगा, क्या बहिमानी रही होगी जिसके कारण समाज़ादी पार्टी के प्रत्यासी को उसने जहनबूश करके हराया ये बातें भूलने वाली नहीं हैं कि जो अधिकारी अपने पद पर रह करके जिसको सब भरोसा करते हैं कि आईएस हैं, आप अधिकारी हैं, निस्पक्ष करेंगे निस्पक्ष तरीके से फैस्दा देंगे लेकिन पदा नहीं क्या बात थी कि जिला अधिकारी हो वहां के प्रसासन पे नजाने किस बात का दवाब था कि जहां समाज़ादी पारटी जीती उसको हरा दिया नकिवल फरकाबाद में अलीगर में भी यही घटना हुई है जहां पर लाठी शार्ज हुआ नजाने क्या क्या करा परसासन ने उसके बाद परड़ाम बदल दिया फूल पूर कॉंस्टेंसी बहुत कम बोटों से हारे बांजगाओं के लोग धरना प्रदसन करते रहे मांग करते रहे कोई सुनवाई नहीं हुई मुझे उम्मीद है कि जनता ये सब देख रही है आने वाले समय में इन सब को लाखो लाखो बोट से जन्दा जिताएगी ये बेमानी भी करना चाहेंगे तो बेमानी नहीं हो पाईगे आपके पास संसाधन कम थे टर्निंग पॉइंट कोई सा मानते है आप इलेक्षन में टर्णिंग पॉइंट कोई सा पॉइंट था जहां से इलेक्षन बिलकुँ उलट गया और आपके पक्ष में आ गया देखे जनता ने मन मना लिया था कि भारते दिंता पाड़ी को सबक सिखाएंगे चाहिए वो डेबल इंजिन की सरकार रही हो टेबल इंजिन की सरकार रही हो दिली वाले रहे हो लखनो बाले रहे हो जनता मन बना चुकी थी कि उन्हें सबक सिखाएंगे क्योंकि उन्होंने पीडिये के अधिकारों को चीना है उनके हक को चीना है आरेक्षण के साथ खिलवार हुई है जाती रणना नहीं की है महंगाई बढ़ाई है प्रोजगारी बढ़ाई है मुझे उम्मीद है कि अब उन्होंने सरकार जो सही होग से बना ली है अगनी बीर वबस्ता खतम होगी नौजमानों को नौकी रोजगार मिलेंगे और जो बड़े-बड़े जूटे वादे इंवेस्टमेंट में किये थे कंसकंद जमीन पर इंवेस्टमेंट दिखाई देगा आखनी तबाल सर पीडिये जारी रहेगा नक का नतीजा ये रहा कि उत्तर प्रदेश हमें देश में कई जगह पर भारती जन्ता पार्टी को मुह की खानी वड़े झाल झाल झाल